Hello students, स्वागत है आपका Pie Classes by Sachin Malik में। आज का टॉपिक class 10 worksheet 71, नया चैप्टर स्टार्ट हो चुका है यहाँ पर, construction division of line segment, यानी किसी भी लाइन या किसी भी रेखा को डिवाइड करना एक दिए हुए रेशियो में। देखो एक्टिविटी वन के रूप में यहाँ बता रखा है कि एक लाइन सेगमेंट दे रखी है जिसकी लेंथ है हमारे पास एट सेंटीमीटर, कुछ भी लेंथ हो सकती है, उसको थ्री रेशियो टू में हमें डिवाइड करना है, रेशियो भी कुछ भी हो सकता है। तो दो मेथड सिखाए गए हैं, एक तो ये एक्टिविटी वन के रूप में, एक एक्टिविटी टू के रूप में। जब भी ये क्वेश्चन आएगा आप किसी भी मेथड से कर सकते हो। तो इन दोनों में से जो सिंपल मेथड है वो मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपको एक्टिविटी वन करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको डायरेक्ट एक्टिविटी टू के ज़रिए करिए। ये एक सिंपल मेथड है, आसान है। देखो जैसे ही ए बी क्वेश्चन वही है, बस वहाँ पर दो मेथड से हमें इसे समझाया गया। ए बी थ्री रेशियो टू, जैसा भी आपको फिगर बना हुआ है इससे कोई मतलब नहीं, हम आपको बना के दिखाते हैं। ये हमने एक लाइन ले ली, क्या ले ली हमने, A B eight centimetre line ले ली हमने, अपने स्केल से सभी बच्चे इसको ले सकते हैं ईजिली। अब इसको हमें थ्री रेशियो टू में डिवाइड करना है, तो हम क्या करेंगे, एक तो पॉइंट ए पर और एक पॉइंट बी पर दो एंगल बनाएंगे, एक्यूट एंगल, और एक्यूट एंगल हम 60 डिग्री का सबसे आसानी से बना सकते हैं। सबको आपको पता है कि कंपास में पेंसिल लगाओ और ए पॉइंट जो हमारा ये है इस पर कंपास की नोक रखेंगे और थोड़ा सा प्रकार को खोलकर इस तरह से आर्क लगाई, उतना ही प्रकार खुला रहने देंगे। और अब यहाँ से जहाँ से हमने आर्क लगाई थी एक और आर्क लगाएंगे उतना ही पे, तो ये जो हमारा बनेगा ये हमारा 60 डिग्री का एंगल बन जाएगा। इसी टाइप से नीचे भी हम बनाएंगे, वो भी 60 डिग्री का, एक ये बन गया हमारा, ठीक है, ये ऊपर आ गया। इसको कुछ भी नाम दे सकते हो, ए एक्स, ए यहाँ से बी वाई। अब ये देखो हमें किस रेशियो में इसको डिवाइड करना था, हमें रेशियो में डिवाइड करना है थ्री रेशियो टू में। तो थ्री रेशियो टू इन दोनों को ऐड कर लो, कितना बनता है फाइव। तो हम इन दोनों लाइनों को, ये जो 60 डिग्री के एंगल वाली बनी है, इनको फाइव इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, वो भी कंपास और पेंसिल की हेल्प से। क्या करेंगे, थोड़ा सा कंपास खोला, ए पॉइंट पर रखा, पहले ये आर्क लगाई, फिर अब इस पॉइंट पर रखेंगे, फिर वहाँ से ये आर्क लगाई, अब इस पॉइंट पर रखेंगे, इसी तरह से तीन चार और ये पाँच, ये पांच लाइन पॉइंट आ गए। ऐसे उतने से ही एक दो तीन चार और ये पाँच। तो ये ज़रूर ध्यान रखना कि आपको ये बराबर बराबर दूरी की ही लेनी है, ऐसा नहीं है कि इधर कुछ और डिस्टेंस ले लिया और इधर कुछ और डिस्टेंस ले लिया, नहीं, बराबर दूरी पर लेना है। अब देखो थ्री रेशियो टू, तो इधर वाले में थ्री पर चले जाओ, ये आ गया थ्री, और इस वाले में सेकंड वाले पॉइंट पर चले जाओ, ये आ गया टू।
ठीक है, यानी ऊपर वाली जो लाइन है उसमें हमें थ्री लेना है और नीचे वाली जो लाइन है इसमें हमें टू लेना है, यानी बी वाली जो साइड है वो टू लेना है। अब इन दोनों पॉइंट को एक सीधी स्केल की हेल्प से मिला दो। ये जहाँ भी ए बी को कट करेगा, मान लो ये हमारा बिंदु आ गया सी, तो सी जो है ए बी को थ्री रेशियो टू में डिवाइड कर रहा है। अब इसको फिगर को देखो ऐसा भी बना सकते हैं और जैसा तुम्हारे इसमें दे रखा है इस टाइप का भी बना सकते हैं, यानी उल्टा भी बना सकते हैं। इन्होंने क्या दे रखा है, इन्होंने लाइन ली, इधर बनाया और फिर इधर बनाया, ऐसे ऐसे एंगल बनाए। हमने ऊपर नीचे बना लिया था, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एक दो तीन चार पाँच ये बन गए हमारे, एक दो तीन चार पाँच। लेकिन पहले थ्री है तो इस पॉइंट पर चाहे आप ऊपर एंगल बनाओ चाहे नीचे बनाओ, थ्री हमें यहीं लेना है। इस पर तीसरा पॉइंट ले लिया, इस वाले पे हमें दूसरा पॉइंट लेना है। तो हम इसको अब आपस में ऐसे मिला देंगे, तब भी हमारा ये जो पॉइंट आएगा ये इस टाइप से आएगा। तो दोनों तरीके से आप बना सकते हो, चाहे ए पर एंगल ऊपर बनाओ और बी, यानी अपोजिट एंगल बनाना है, ए पर ऊपर बना लिया तो बी पर नीचे बनाओगे, ए पर नीचे की साइड एंगल बना दिया तो बी पर आप ऊपर की साइड बनाओगे। ठीक है बेटा, बस यही क्वेश्चन था आसान सा। आइए अब करते हैं हम जो भी हमारे ट्राई और सेल्फ में दो क्वेश्चन दे रखे हैं, इनको आपको मैं बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन तो आप बड़े आसानी से कर ही लोगे। क्या ए लाइन सेगमेंट वहाँ पर एट सेंटीमीटर की थी, यहाँ पर सिर्फ सेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर की थी दे रखी है। तो इसको आप इजीली कर सकते हो जैसे मैंने ऊपर क्वेश्चन समझाया, कोई डिफरेंस नहीं है क्योंकि रेशियो भी बिल्कुल सेम ही दे रखा है। अब क्वेश्चन टू में थोड़ा सा रेशियो आपको एक ट्रिक के अनुसार दे रखा है, यानी डायरेक्ट रेशियो नहीं बताया है। तो यहाँ पर देखो क्या कहता है, लाइन सेगमेंट तो हम बना ही लेंगे एट सेंटीमीटर की। कहता है एक पॉइंट बनाओ सी, सी मान लो ये लाइन सेगमेंट बना ली ए और बी, इसके बीच में कहीं ना कहीं पॉइंट सी तुम्हें लोकेट करना है और इस टाइप से करना है ए सी और सी बी। अगर मैं इस सी बी को इसके नीचे ले आऊँ तो क्या बन जाएगा, ए सी बटे सी बी, और उधर क्या रह जाएगा one upon three. One upon three का मीनिंग क्या हुआ, वन रेशियो थ्री। इसका मीनिंग ये हुआ कि हमें सी पॉइंट ए बी को वन रेशियो थ्री में अब हमें डिवाइड करना है। चलिए करके दिखा देते हैं हम आपको। एट सेंटीमीटर लाइन तो आप इजीली ले ही लोगे। ये ए हो गया और ये बी हो गया। एक सिक्सटी डिग्री का एंगल ऊपर बना दिया, एक सिक्सटी डिग्री का एंगल आपने नीचे बना लिया। किस रेशियो में डिवाइड करना है, वन रेशियो थ्री। इनको ऐड करो फोर, तो फोर इक्वल पार्ट कर लो, one two three and four. ऐसे इधर one two three and four. अब देखो पहला रेशियो क्या है, वन, तो यहाँ से हम वन वाला पॉइंट लेंगे ये।
इसका क्या है थ्री, और यहाँ से हम थ्री वाला पॉइंट लेंगे दूसरे वाली साइड से। बस अब इन दोनों पॉइंट को मिला दो तो ये जो पॉइंट आया है दिस इज योर सी। इसका मीनिंग क्या है, ये वन रेशियो थ्री, यानी ये एक हिस्सा और ये तीन हिस्से, ये आपस में बराबर हैं, इसका मीनिंग ये होता है। तो इस तरह से हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। आपको एक्टिविटी वाला क्वेश्चन और ये ट्राई योर सेल्फ या प्रयास स्वयं प्रयास कीजिए वाले दोनों क्वेश्चन अपनी कॉपी पे साफ साफ ड्रॉ करने हैं और कोशिश करना कि प्लेन पेपर पे ड्रॉ करो, लाइनदार वाले पेपर पे ड्रॉ ना करो। और फिर उसकी फ़ोटो खींचकर अपने अपने टीचर को व्हाट्सएप पर सेंड करनी है। धन्यवाद।